नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से राजनीतिक अखाड़ा में। आम आदमी पार्टी के संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री ArvindKejriwal ने BJP और Congress सहित अन्य दलों का मूल चरित्र एक समान होने का दावा करते हुए कहा कि इन दलों की राजनीति से निराश जनता हर चुनाव में सिर्फ सत्तारूढ़ दल को हराने के लिए वोट देने को मजबूर है। इसलिए हाल ही में हुए तीन राज्यों के चुनाव में जनता ने BJP को हराया। सही मायने में यह Congress की जीत नहीं है। केजरीवाल ने शनिवार को आपकी सर्वोच्च नीति निर्धारक राष्ट्रीय परिषद की बैठक में विभिन्न प्रांतों से एकत्र हुए पार्टी प्रतिनिधियों को संबोधित करते हुए कहा कि पिछले सत्तर साल में देश नाउम्मीद हो चुका था, क्योंकि देश की राजनीति ऐसी हो गई थी कि हर पांच साल में जनता सरकारें बदलने पर मजबूर हो गई। अभी भी जो तीन राज्यों के चुनाव परिणाम आए हैं, उनके नतीजे दिखाते हैं कि Congress जीती नहीं है, बल्कि BJP की हार हुई है। केजरीवाल ने दिल्ली सरकार के चार साल के कामों का जिक्र करते हुए कहा, हम जनता की उम्मीदों पर खरे उतरे हैं, जिसकी बदौलत ही एंटी इनकम्बेंसी की अवधारणा अब प्रो इनकम्बेंसी में तब्दील हो गई है। उन्होंने कहा कि दिल्ली में सत्ता का सदुपयोग करके आपने लोगों का यह विश्वास जीता है। इस दौरान केजरीवाल ने दिल्ली सरकार के कामकाज में केंद्र सरकार द्वारा हर संभव बाधाएं उत्पन्न करने और केंद्रीय जांच एजेंसियों से आप नेताओं को प्रताड़ित और अपमानित करवाने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा, मोदी सरकार ने दिल्ली सरकार की चार सौ फाइलों की जांच करा ली, लेकिन कुछ नहीं मिला। मैं तो मानता हूं कि आज हमें ईमानदारी का प्रमाण पत्र मोदी जी ने ही दिया है। उन्होंने मोदी सरकार को राफेल सहित अन्य मामलों की महज चार फाइलें ही दिखाने की चुनौती देते हुए कहा, आपने दिल्ली सरकार की चार सौ फाइलें देख ली, तो अब अपनी भी तो चार फाइलें दिखा दें। केजरीवाल ने BJP और Congress को एक ही सिक्के के दो पहलू बताते हुए कहा, हमारे खिलाफ जब भी पुलिस का छापा पड़ता है तो सबसे पहले कांग्रेसी जश्न मनाते हैं। इस दौरान केजरीवाल ने शुक्रवार की रात को हरियाणा में आप कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किए जाने की आलोचना करते हुए हरियाणा की खट्टर सरकार पर जातिवादी राजनीति करने का आरोप लगाया।
उन्होंने सोशल मीडिया पर खट्टर विरोधी बयानबाजी करने के आरोप में आपके 40 कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किए जाने का दावा करते हुए BJP BJP पर पूरे देश में आतंक का माहौल बनाने का आरोप लगाया। अगले साल होने वाले आम चुनाव की तैयारियों को लेकर आपकी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में शुक्रवार को किए गए फैसलों पर राष्ट्रीय परिषद की इस बैठक में विचार मंथन का दौर जारी है। वैसे इतना तो तय है कि केजरीवाल की इस राजनीति से Congress पूरी तरह Confused है, क्योंकि जहां Congress लोकसभा चुनाव के पहले आम आदमी पार्टी को अपने सहयोगी के रूप में देख रही थी, वहीं ArvindKejriwal के ऐसे तेवर देखकर अब उसे सोचना पड़ेगा कि कहीं केजरीवाल उन्हें मझधार में न छोड़ दें। दूसरी तरफ महागठबंधन के अनेक मौके पर केजरीवाल की अनुपस्थिति भी इस ओर इशारा करती है कि ArvindKejriwal Congress के करीब आने में हिचकिचा रहे हैं और शायद उन्हें इस बात का अंदाजा है कि उन्हें इस गठबंधन से फायदे के बजाय नुकसान ही होगा। चलिए देखते हैं कि राजनीतिक उठापटक 2019 चुनाव के पहले और कितनी दिलचस्प बनती है। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे प्रोग्राम्स को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.